नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं शुभम पांडे आज आप सबका आपके अपने चैनल definite classes पे फिर से स्वागत करता हूं। और आप सबको पता है दोस्तों, हम लोग का जो सफ़रनामा है, हम लोग का जो सफ़र है वह तुगलक वंश तक पहुंच चुका है। और आप सब इस बात से अवगत हैं, इस बात की आप सबको अब जानकारी है कि तुगलक वंश जो है ये DELHI SULTANATE में ही चलने वाला तीसरा वंश है। पहला वंश गुलाम वंश था, दूसरा वंश खिलजी वंश था, तीसरा वंश तुगलक वंश था। और तुगलक वंश की भी हम लोगों ने शुरुआत कर दी है दोस्तों। तुगलक वंश का शासनकाल जो समय काल रहा, इस बात से आप सब अवगत हैं, 1320 से लेके 1414 तक, 1320 से लेके 1414 तक जो समय काल रहा, यही कहलाता है तुगलक वंश। तुगलक वंश के फाउंडर की भी हम लोगों ने बात कर ली थी, जिसका नाम था सुल्तान गियासुद्दीन तुगलक। उसकी कैसे मृत्यु हुई और उसकी मृत्यु के बाद कैसे उसका बेटा जो कि जौना खान, जो कि शासन चलाएगा muhammad bin tughlaq के नाम से, कैसे वह राजा बनेगा, इस बात की आज हम लोग को जानकारी लेनी है। यानी हम लोग को आज पढ़ना है किसके बारे में, जौना खान के बारे में दोस्तों। तुगलक वंश में जो दूसरा सुल्तान हुआ वह हुआ जौना खान। जौना खान। और इसी जौना खान को दोस्तों एक और नाम से हम लोग जानते हैं, muhammad bin tughlaq. इंपॉर्टेंट शख्सियत है, बहुत ज़्यादा इससे भी क्वेश्चन बनते हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी आपको ये देखने को मिलेगा। इस वीडियो को आप पूरा देखें दोस्तों, क्योंकि जब आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो इसके बारे में आपको बहुत सारी नई जानकारी आज मिलने वाली है और बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट इसके बारे में आपको आज पता चलने वाला है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। जौना खान, इसको ओरिजिनल नेम इसका था muhammad bin tughlaq. और जैसा आप जानते हैं इसके पिता की मृत्यु हुई हुई थी 1325 में, और इसका जो साम्राज्य संभालने का जो समय कहलाया वह 1325, यानी अगला सुल्तान बना तुगलक वंश में 1325 में, जो कि कब से कब तक रहेगा, 1325 से लेके 1351 तक का जो समय काल है उसमें हमें कौन देखने को सुल्तान के रूप में मिलता है, जौना खान यानी muhammad bin tughlaq. सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ इसके बारे में, इसे इतिहासकार कहते हैं ये पागल शासक था। और इसे पागल शासक क्यों कहा गया, इंसेन सुल्तान क्यों कहा गया, आप सब जानते हैं पागल को इंग्लिश में इंसेन कहते हैं। इंसेन सुल्तान ऑफ DELHI SULTANATE क्यों कहा गया, इसी चीज़ के ऊपर हमें आज काम करना है। इंपॉर्टेंट शख्सियत है, ध्यान से देखिएगा। पहली बात इसके बारे में अगर पूछा जाए आपसे ये सवाल कि DELHI SULTANATE का पागल सुल्तान कौन था, आप जवाब देंगे muhammad bin tughlaq. Insane sultan of Delhi Sultanate, insane sultan of Delhi Sultanate. ध्यान से देखिए चीज़ों को दोस्तों। इंसेन, इंसेन मतलब होता है पागल, मैं लिख देता हूं ब्रैकेट में, पागल, insane sultan of Delhi Sultanate, Delhi Sultanate का पागल सुल्तान। अब क्यों कहा गया पागल, इस चीज़ पे हमें काम करना है। पहले इसके बारे में जो एकदम एक्यूरेट फैक्ट होते हैं उस पे हम लोग काम कर लेते हैं दोस्तों, जो कि डायरेक्ट क्वेश्चन में आते हैं। फिर उसके बाद इसकी हम लोग जीवनी को समझने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं। दूसरी चीज़, ये महान विद्वान हुआ करता था। अभी मैंने बोला ये पागल हुआ करता था, अभी मैंने फिर बोला महान विद्वान हुआ करता था। जैसी कहावत कही गई है ना कि आप ज़्यादा पढ़ लिख लोगे तो पागल हो जाओगे, वही हाल इसका था। ये क्या था कि ऐसी जगह का ये सुल्तान था, उस समय का जो समय काल चल रहा था उस समय ये ज़्यादा विद्वान था, लोगों से ज़्यादा सोचता था। और आप सब जानते हैं पागल इस किसको कहते हैं। पागल मतलब एबनॉर्मल, माइंड से एबनॉर्मल जो है, माइंड से एबनॉर्मल से मतलब यही होता है दोस्तों कि वो आपसे या तो बहुत ही नीचे स्तर का सोचता होगा या तो आपसे बहुत ही ऊंचे स्तर का सोचता होगा। यानी अगर सोसाइटी में कोई एक ऐसा इंसान है जिसका जो मत है, जो सोचने की क्षमता है वह लोगों से अलग है, तो सोसाइटी वाले ही, समाज वाले ही उसे क्या कह देते हैं, पागल घोषित कर देते हैं। वही हाल इसके साथ हुआ था। ये पागल क्यों बोला गया, इस बात पे हमें जानकारी लेनी है। इस चीज़ को आप आखिरी वीडियो तक देखते रहें, इस बात की भी आपको जानकारी मिल जाएगी। यानी क्या, स्कॉलर था ये, महान विद्वान हुआ करता था दो लैंग्वेज का। कौन कौन सी लैंग्वेज थी, अरबिक लैंग्वेज और पर्शियन लैंग्वेज, यानी अरबी भाषा का और फारसी भाषा का ये महान विद्वान हुआ करता था muhammad bin tughlaq. आगे हम लोग बढ़ते हैं, यानी great scholar, great scholar of Persian and Arabic language, यानी ये महान विद्वान हुआ करता था फारसी और अरबी भाषा का। आगे की बात पे हम लोग गौर करते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। इसी के साम्राज्य में पांचवां अटैक होगा मंगोलियों के तरफ से, यानी फिफ्थ अटैक जो हुआ मंगोलियों के तरफ से वह किसके साम्राज्य में हुआ, जब muhammad bin tughlaq tughlaq vansh का शासक था, tughlaq vansh का सुल्तान था, यानी फिफ्थ अटैक ऑफ मंगोलाइट्स। आगे की ओर हम लोग फिर बढ़ते हैं दोस्तों। इसी के साम्राज्य में, क्योंकि ये लोगों से थोड़ा अलग सोचता था तो इसके विद्रोह करने वाले भी ज़्यादा हैं। अब जैसे आप एज एन एग्जाम्पल ले लीजिए दोस्तों कि अगर आप क्या हैं, आप थोड़ी सी अपनी सोच को डेवलप कर रखे हैं, मतलब क्या है दोस्तों कि थोड़ा सा अलग अगर आप सोचते होंगे लोगों के कंपैरिजन में, ठीक, तो आपको ज़्यादातर लोग पसंद नहीं करते होंगे। क्यों नहीं पसंद करते होंगे? क्योंकि उनके समझ में वो चीज़ें नहीं आती हैं। जब समझ में नहीं आएंगे तो आपको क्या करते होंगे, वो बहिष्कार करते होंगे, आपको देखते ही कहते होंगे कि अबे पागल इंसान है, छोड़ो, टाइम बर्बाद करेगा। ऐसी बातें होती होंगी। वही हाल इसका था, यानी इसके साम्राज्य के ही लोग इसके खिलाफ विद्रोह करते थे। अब देखिए, जब विद्रोह हुआ तो 34 विद्रोह इसी के साम्राज्य के लोगों ने खुद किया, यानी 34 रिवोल्ट हुए, 24 34 रिवोल्ट्स, यानी 34 बार विद्रोह किया गया muhammad bin tughlaq की तरफ से, जिसमें से 27 विद्रोह जो हुए हैं दोस्तों वह साउथ इंडिया के तरफ से हुए। साउथ इंडिया में जो लोग इसके साम्राज्य में लोग थे, 27 विद्रोह उनके द्वारा किया गया, यानी दक्षिण भारत की तरफ से 27 बार विद्रोह हुआ था। और दोस्तों 7 विद्रोह हुए नॉर्थ इंडिया की तरफ से, उत्तरी भारत के तरफ से। यानी आपको इतनी बातें अभी समझ में आ चुकी होंगी दोस्तों। 34 विद्रोह हुए थे इसके समय काल में, जिसमें से 27 दक्षिण भारत की तरफ से किए गए और 7 विद्रोह इसके उत्तरी भारत की तरफ से किए गए। इसके साम्राज्य के ही इख्तिदार, इसके सेनापति, इसके अपने लोग ही इसके खिलाफ विद्रोह करते थे। ये सब चीज़ें इसके बारे में थोड़ी सी ग्लिम्स रही और ये सूखे सवाल ऐसे ही पूछे जाते हैं, डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं इसी तरह ये सवाल दोस्तों। अब हम लोग आगे की कड़ी को जोड़ने की कोशिश करते हैं। चलिए, अब मैंने बताया कि इसी के खिलाफ विद्रोह भी बहुत तगड़े तगड़े हुए, इसी के लोगों ने ही विद्रोह किया। इसी के क्रम में 1336 में, 1336 में एक विद्रोह किया गया जो ऐतिहासिक भी माना जाता है। ऐतिहासिक क्यों माना जाता है? मैंने जब इंट्रोडक्शन ही दिया था हिस्ट्री का तो मैंने आपसे बोला था इतिहास में वही दर्ज होता है या सवाल भी इतिहास से वही बनाए जाते हैं। आज के समय काल पे जो इफेक्ट डाले हों वही इतिहास में दर्ज हुए हैं, वही सवाल भी बनाए जाएंगे। अब देखिए हुआ क्या, 1336 में दक्षिण के तरफ दो शख्स जो हुआ करते थे इसके साम्राज्य के, जिनका नाम था, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, थर्टीन थर्टीन सिक्स, इंपॉर्टेंट डेट है, इंपॉर्टेंट सन है ये। आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। 1336 ईस्वी या एडी, इस बात की भी आप सबको जानकारी हो गई है कि ईस्वी किसको कहते हैं, एडी किसको कहते हैं, बीसी किसको कहते हैं, इन सबको बात आप अवगत हैं। अब इसमें मेरे समझ से आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। दो शख्स थे, एक का नाम था हरिहा और एक का नाम था बुक्का। हरिहा और बुक्का ये विद्रोह किए muhammad bin tughlaq से, यानी ये विद्रोह कर दिए, रिवोल्ट कर दिए। Revolt of Hariha and Bukka नाम से जाना भी जाता है इस विद्रोह को। और एज एन रिजल्ट, उसी के परिमाण स्वरूप क्या हुआ, विजयनगर एम्पायर, विजयनगर एम्पायर यानी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई 1336 में। इंपॉर्टेंट है विजयनगर साम्राज्य भी। वन डे के जितने भी एग्जाम है, वन डे से एग्जाम से मतलब ये एक ऐसे पेपर दोस्तों जिसमें आपको एक ही रिटन एग्जाम देने होते हैं, वही कहलाते हैं वन डे एग्जाम। तो वन डे एग्जाम के नाते विजयनगर एम्पायर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो विजयनगर एम्पायर जो है दोस्तों, स्थापना वर्ष आपको पता चल गया, स्थापित करने वाले हरिया और बुक्का। ये किधर के थे, साउथ के थे कि नॉर्थ के थे? तो ये थे साउथ के, यानी दक्षिण भारत के तरफ से।
यानी एक बात आपको यहाँ और क्लियर हो गई कि विजयनगर एम्पायर साउथ इंडिया में चलेगा, दक्षिण भारत में चलेगा। इसकी बात हम लोग आगे करेंगे जब DELHI SULTANATE और मुगल साम्राज्य हम लोग कंप्लीट कर चुके होंगे, तब विजयनगर एम्पायर। छोटा सा टॉपिक है, एक मुश्किल से 20 से 25 मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाता है। तो विजयनगर साम्राज्य की भी स्थापना होगी 1336 में ही। चलिए, दक्षिण भारत में हुआ, ये चीज़ तो हो गई। अब देखिए हुआ क्या, ये सब चीज़ें मेन मेन चीज़ें हैं जो इसके साम्राज्य में हुई, जो अलग से ऐतिहासिक मानी गई और अलग से इनसे ऊपर सवाल भी अच्छे खासे बन जाते हैं। एक चीज़ और हुई दोस्तों 1333 में, यानी 1336 होने से पहले, तीन साल पहले की बात है, एक 1333 में एक इंसान आएगा, एक राइटर आएगा जिसका नाम क्या रहेगा, इब्न बतूता। इब्न बतूता। अब ये था कौन, हिंदी में भी इस नाम को लिख दे रहा हूँ, थोड़ा सा टेढ़ा नाम है ये, याद करने के लिए आपको। इब्न बतूता, इब्न बतूता। 1333 में एक शख्स आएगा जिसका नाम था इब्न बतूता। अब ये था कौन, इस चीज़ पे हमें गौर करना है। इब्न बतूता जो था दोस्तों, ये अफ्रीका का यात्री हुआ करता था, यानी अफ्रीकन ट्रेवलर। ये आया था भारत अफ्रीका से। अफ्रीका में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है मोरक्को। क्या नाम है दोस्तों? मोरक्को। वहीं से ये शख्स आएगा। कब आएगा? 1333 में DELHI SULTANATE में, जब तुगलक वंश चलता रहेगा और तुगलक वंश में जब दूसरा सुल्तान muhammad bin tughlaq रहेगा, यानी muhammad bin tughlaq के शासनकाल में इब्न बतूता भारत आएगा, जो कि अफ्रीकन ट्रेवलर था, अफ्रीका से आया हुआ यात्री था। अफ्रीका का एक जगह पड़ती, अफ्रीका में ही एक जगह पड़ती जिसका नाम मोरक्को, वहीं का ये रहने वाला था। इतनी बातें इब्न बतूता के बारे में आपको क्लियर हुई। अब देखिए, इब्न बतूता से प्रभावित होगा muhammad bin tughlaq और इसी के चलते हुए इसे नियुक्त करेगा काजी, यानी इब्न बतूता बनेगा काजी। अब काजी क्या होता है? इस्लाम धर्म में, इस्लाम धर्म के अंदर जो भी न्याय करने के लिए एक पोस्ट बनाई गई है, जो भी एक ऐसा शख्स जो कि न्याय करेगा, जो भी गलत चीज़ें हो रही हैं उनके खिलाफ क्या न्याय है क्या अन्याय है उसका डिफरेंस करेगा, वही कहलाता है काजी। और ये किसको बनाया गया? muhammad bin tughlaq द्वारा इब्न बतूता को काजी बना दिया गया DELHI SULTANATE में, तुगलक वंश में। यहाँ तक मेरे समझ से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यही जो इब्न बतूता था दोस्तों, उन्होंने ही एक किताब लिखी और उसी किताब का नाम है दोस्तों, आप सब इस बात से अवगत होंगे, उस किताब का नाम है सफ़रनामा।
और इसी सफ़रनामा को एक और नाम से जाना जाता है, उसी किताब को एक और नाम से जाना जाता है जिसका नाम है रहला। रहला या सफ़रनामा, ये दोनों एक ही किताब है। देखिए, इब्न बतूता ने एक किताब लिखी जो कि काजी भी हुआ करता था तुगलक वंश में, जिसका नाम है रहला, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सफ़रनामा। ध्यान से समझिएगा कड़ी को। और इसी किताब से हमें क्या पता चलता है, हमें तीन बातें पता चली। ध्यान से देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। सफ़रनामा से हमें तीन बातें पता चलेंगी कि दिल्ली और मोरक्को के बीच ट्रेड स्थापित था। ट्रेड से आप सबको मतलब पता होगा क्या है ट्रेड का मतलब, यानी आपके सामान का लेन देन हो रहा था। यहाँ से दिल्ली से कुछ सामान यहाँ बेचने के लिए जाया करता था और मोरक्को से कुछ सामान दिल्ली आया करता था बिकने के लिए, यानी दोनों के बीच ट्रेड हो रहा था। ट्रेड के बारे में आप सब जानते होंगे, यानी एक बिजनेस चल रहा था, गुड्स एंड सर्विस को ट्रांसफ़र किया जा रहा था। जितनी भी सेवाएं और वस्तुएं थीं उनको क्या किया जा रहा था, एक दूसरे में एक्सचेंज किया जा रहा था, पैसे के बदले में भी और कुछ सामान के भी बदले। यानी ये दोनों दिल्ली और मोरक्को एक दूसरे में ट्रेड किया करते थे, यानी ट्रेड हो रहा था दिल्ली और मोरक्को में, trade between the Delhi and Morocco. और इसी किताब से हमें क्या पता चला दोस्तों, इसी किताब से हमें पता चला कि muhammad bin tughlaq का जो साम्राज्य था तुगलक वंश में यानी delhi sultanate में, वह तीन जगह को छोड़कर बाकी पूरे भारत पे फैला हुआ था। इससे मतलब ये तीन जगह वह कौन-कौन से थे, कश्मीर, बलूचिस्तान और राजपुताना। राजपुताना वही एरिया है दोस्तों जो आपका राजस्थान साइड पड़ता है। जब हम लोग राजपुताना, जब हम लोग एंशिएंट इंडिया की बात करेंगे तो आपको इसके बारे में पता चलेगा। राजपुताना, कश्मीर, बलूचिस्तान और राजपुताना को छोड़कर, इन तीन जगहों को छोड़कर पूरे भारत पे किसका साम्राज्य चल रहा था उस समय, muhammad bin tughlaq का। ये बात किससे हमें पता चलती है, रहला नामक किताब से, जो कि लिखी गई इब्न बतूता द्वारा। और कौन था वो, काजी हुआ करता था और वह अफ्रीकन का ट्रेवलर था, अफ्रीका से आया हुआ एक यात्री था जो कि मोरक्को में रहता था अफ्रीका में। अब आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। एक बात और पता चली इसी किताब से कि भारत में अगर कोई भी एक ऐसा राज्य था, एक कोई भी ऐसा प्रांत था जो कि पूरे तरीके से समृद्ध था, हर तरफ खुशहाली थी जहाँ पे, और साथ में क्या पैसे से, धन दौलत से भरपूर था, समृद्ध था, वह कौन सा राज्य था? एकमात्र दिल्ली था पूरे भारत के अंदर। ये तीन बातें हमें सफ़रनामा और रहला से पता चलती हैं। ठीक, ये दोनों एक ही किताब का नाम है। अब देखिए, अब इसे इतिहासकार पागल शासक क्यों कहे delhi sultanate का, इस बात पे हमें गौर करना है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इससे बहुत सारी वे क्वेश्चन बनते हैं। इसने कुछ डिसीजन ही ऐसे ले डाले थे दोस्तों जो कि क्या हुए, इसके फेल्योर के कारण बने, इसके विफलता के कारण बने, उन्हीं को हम लोग जानते हैं डिसीजन ऑफ फेल्योर, यानी विफलता का निर्णय। अब देखिए decision of failures, decision of failures, विफलता का निर्णय। ठीक है दोस्तों, विफलता का निर्णय। अब देखिए इसने पांच ऐसी चीज़ें निर्णय में ले ली थी, पांच ऐसे डिसीजन लिए थे जो इसके पागल साबित किए गए इतिहासकारों की तरफ से। ठीक, जो कि क्या हुए, पांचों के पांचों निर्णय ये क्या हो गया, विफल हो गया। सबसे पहला निर्णय जो इसने लिया वह ये था दोस्तों कि अभी तक राजधानी कहाँ चल रही थी, राजधानी आपको सबको पता है, राजधानी थी DELHI SULTANATE में दिल्ली। ये भी पता है कि कौन बनाया था, अगर आप वीडियो रेगुलर बेस पे देख रहे हैं तो आप सबको इस बात का अभी तक पता चल रहा होगा। ठीक, अब देखिए दिल्ली से इसने क्या किया, अपनी राजधानी को शिफ्ट किया कहाँ पे, ध्यान से देखिएगा, देवगिरी। कहाँ किया, देवगिरी, जिसको हम दौलताबाद के भी नाम से जानते हैं। और ये देवगिरी कहाँ है, महाराष्ट्र में। अब आप सबको पता है कि महाराष्ट्र जो एक जगह हुआ करती थी, जब यहाँ से वहाँ, अब उस समय तो गाड़ी घोड़ा हुआ नहीं करता था, ऐसा तो था नहीं कि एरोप्लेन बनी है दिल्ली से आप डायरेक्ट महाराष्ट्र उतर गए, लैंडिंग हो गई। ज़्यादा लोगों की संख्या भी थी दिल्ली में रहने वालों की। सबसे बड़ी इसकी सबसे पहली गलती यही थी कि इसने क्या किया, दिल्ली से अपनी कैपिटल को देवगिरी ट्रांसफ़र किया। चलिए ट्रांसफ़र किया, कोई दिक्कत नहीं थी, जाता अकेले जाता। इसने क्या किया, दिल्ली साम्राज्य में जितने लोग थे उनको कहा कि सबके सब अब कहाँ चलोगे, देवगिरी चलोगे, जो कि महाराष्ट्र में। अब जाना था पैदल, ज़्यादा लोगों की संख्या, पैदल जाना था। पैदल पहुंच तो रहे थे लोग, घोड़े गए थे साथ में, घोड़े के साथ हाथियां थी, इंसान थे, छोटे-छोटे बच्चे थे, मतलब पूरा साम्राज्य ही उठ के दिल्ली से देवगिरी जा रहा था। जाते जाते ही लंबा सफ़र था और गर्मी बीहड़ पड़ने लगी। गर्मी बीहड़ पड़ने की वजह से कई लोगों की जान गई यहाँ जाने में। जब ये वहाँ पहुँच तो गया किसी तरीके से, पूरा साम्राज्य ले होके, जो थोड़े बहुत लोग मर भी गए, अच्छी खासी संख्या में लोग मरे थे। ठीक, जब वहाँ ये पहुँचा तो muhammad bin tughlaq को ये लगा कि मैंने ये लग रहा है गलत डिसीजन ले लिया है, और उसी के कारणवश डेढ़ साल बाद क्या किया, फिर से अपनी राजधानी को शिफ्ट कर दिया दिल्ली। और फिर जब राजधानी को शिफ्ट किया दिल्ली तो वहाँ के लोगों को फिर बोला कि भैया अब चलो दिल्ली, फिर वही गति हुई। यानी पहला जो डिसीजन लिया गया वह फेल्योर साबित हुआ इसकी तरफ से। ठीक, अब देखिए दूसरी बात, यानी विफलता का पहला निर्णय जो लिया गया muhammad bin tughlaq की तरफ से वह विफल साबित हो गया। अब देखिए दूसरी चीज़, उस समय रिवोल्ट हुआ, मैंने बताया कि इसके साम्राज्य में चौंतीस रिवोल्ट हुए। उसी के चलते हुए एक इसने मिशन लिया जिसका नाम था खुर सन मिशन। ये जो खुरसन जगह हुआ करती है दोस्तों, ये होती है अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में, ठीक है। तो फेल्योर ऑफ खुरसन मिशन, देखिए यानी आप सबको पता है कि ये भी फेल हो गया। अब देखिए हुआ क्या, मैंने बताया था कि अलाउद्दीन खिलजी क्या करेगा, ऐसा सुल्तान बनेगा जो कि अपनी स्टैंडिंग आर्मी तैयार कर लेगा। उसने सैलरी भी देना शुरुआत कर दी सैनिकों को अपने। लेकिन ये muhammad bin tughlaq एक ऐसा इंसान बनेगा जो एडवांस सैलरी दे देगा, यानी खुरसन मिशन से साल भर पहले ही क्या करेगा, आर्मी में जितने लोग थे, सैनिक जितने भी थे, उनको पहले ही एक साल पहले की सैलरी पूरा दे देगा, एडवांस सैलरी दे देगा। अब जब एडवांस सैलरी मिल गई और जाना हुआ खुरसन मिशन पे, तो ज़्यादातर लोग तैयार ही नहीं हुए। जब तैयार ही नहीं हुए तो फिर क्या था, ये मिशन तो असफल होना ही था। यानी क्या हुआ, पैसा से भी ये गया और मिशन भी असफल हुआ। ज़्यादातर लोग भाग गए थे वहाँ से, साम्राज्य को छोड़ के भाग चुके थे और कुछ जाने को ही नहीं तैयार हुए, कुछ तबीयत का बहाना बना दी, मतलब हज़ारों बहाने सामने आए, गिने चुने लोग खुरसन मिशन में जाने को तैयार हुए अफगानिस्तान में। ये भी विफल रहा खुरसन मिशन भी। अब देखिए आगे इसने क्या किया, जब विफल हो गया, पैसा तो इसने पहले दे रखा है, अब भाई पैसा दिया है एडवांस में, इसने सैलरी सबको दे डाली है, तो पैसे की कमी भी तो इस साम्राज्य में हो गई होगी उस समय। जब पैसे की कमी हुई तो इसने सोचा कि क्यों नहीं अब ऐसा काम किया जाए कि पैसा ज़्यादा छाप दिया जाए, यानी टकसाल को ज़्यादा ग्रोथ किया जाए, और जो पैसा इस खुरसन मिशन में लोगों को दे दिया गया है उस समय आप सबको पता है, मैंने बताया था कि दो चीज़ें चल रही थी, दो करेंसी चल रही थी। एक चांदी का सिक्का हुआ करता था जिसको हम लोग कहते थे टका, और एक होता था टका को हम लोग टंका भी कहते थे, ये बात मैंने आपको बता रखी है। और एक हुआ करता था कॉपर का सिक्का, ठीक, तांबे का सिक्का जिसको हम लोग कहते थे जीतल। यानी ये सोचा कि मैंने तो सैलरी जो दी है बचा के तो ये रखें, अगर हम उनको क्या करें, डीमोनेटाइज कर दें, मतलब ये कि इन दोनों सिक्कों को बंद कर दें, टंका और जीतल को अगर बंद कर दिया जाए और उसकी जगह नया सिक्का चलाया जाए या नई करेंसी स्टार्ट कर दी जाए तो कैसा रहेगा, इनके पास तो वह कौड़ी के भाव हो जाएगा। और इसी के चलते हुए इसने स्टार्टिंग की ब्रॉन्ज सिक्के की। ब्रॉन्ज से आप सब जानते होंगे, ब्रॉन्ज कॉइन, ब्रॉन्ज से मतलब होता है कांसे का सिक्का, कांसे आप सब जानते होंगे, ठीक। ऐसा धातु इसने यूज किया इस सिक्के को बनाने में जो ज़्यादातर घरों में रखा हुआ था पहले से ही, किस रूप में, बर्तन के रूप में। जो वह बर्तन यूज करते थे वह उस समय किसके बनाए जा रहे थे, कांसे के बनाए जा रहे थे, ब्रॉन्ज के बनाए जा रहे थे। अब लोगों के दिमाग में खटका कि भैया चलो तुम बंद किए बंद किए, अब क्या कि ये लोग बर्तन को तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के सिक्का बनाने लगे। यानी क्या दोस्तों हुआ कि हर घर में ही अब टकसाल बन चुका था। टकसाल आप जानते हैं कि एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे क्या होता है, करेंसी छापी जाती है।
यानी करेंसी बनाई जाती है। यानी अब हर घर ही टकसाल बन चुका था, यानी ये भी डिसीजन इसका क्या हो गया, फेल्योर हो गया। और अगर ये सवाल आता है कि पहला सुल्तान जिसने टोकन करेंसी की स्थापना की थी, तो आप बोलेंगे ब्रॉन्ज कॉइन्स। अच्छा, कुछ इतिहासकार ये भी कहते हैं दोस्तों कि इसने कांसे के सिक्के नहीं चलाए थे, इसने चमड़े के सिक्के चलाए थे। मतलब क्या, लेदर करेंसी इसने स्टार्ट की थी। अब लेदर करेंसी स्टार्ट तो की थी, लेकिन कुछ इतिहासकार ये मानते हैं, ज़्यादातर ये मानते हैं कि लेदर की जो करेंसी है ये शुरुआत होगी हुमायूं, ये शुरुआत की जाएगी हुमायूं के द्वारा। तो इसी वजह से हम इसको मानते हैं कि इसने ब्रॉन्ज कॉइन स्टार्ट किया था, कांसे के सिक्के इसने बनवाने शुरुआत कर दिए थे। अब देखिए, अब भैया ये सब तो हो ही गया, यहाँ तक दिक्कतें इसके सामने पड़ी रही थी। अब इसने क्या किया कि अब तो कोई चारा रह ही नहीं गया है, अब कैसे कंट्रोल किया जाए, अर्थव्यवस्था पूरी डगमगा चुकी थी इसके साम्राज्य की। अब हुआ क्या दोस्तों, इसी के चलते हुए, इसी के चलते हुए इंक्रीज कर दिया टैक्स को। कहाँ के टैक्स को? दोब के टैक्स को। दोब का मतलब आप पहले यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए। दोब मतलब होता है जहाँ दो नदियाँ मिलती हैं, जहाँ दो नदियाँ मिलें उसी को हम लोग दोब कहते हैं, ठीक। अब हुआ क्या, इसने ऐसी जगह पे टैक्स इंक्रीज किया जहाँ पे दो नदियाँ मिलती थी। जहाँ पे दो नदियाँ मिलने से तात्पर्य ये है, यानी कोई भी ऐसा प्रांत जहाँ पे दो नदियाँ मिल रही थी, वहाँ इसने क्या कर दिया, कहा कि टैक्स बढ़ा दो वहाँ के लोगों के ऊपर। मतलब क्या कि आप अगर मान लीजिए, एज्यूम कीजिए कि आप ऐसे प्रांत में रह रहे हैं, ऐसे प्रोविंस में रह रहे थे उस टाइम पे कि जहाँ दो नदियाँ मिल रही हैं। जब दो नदियाँ मिलेंगी तो आपको टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा अगर आप उस साम्राज्य में हैं। अब हुआ क्या, इत्तेफाक कहिए, हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा है। अब देखिए इसके साथ उल्टा हो गया, लेकिन चलिए हुआ क्या, उसी साल जैसे ही डोब इसने लगाया उसी साल सूखा पड़ गया, यानी अब दो नदियों का मिलन तो दूर, उनमें पानी ही नहीं बचा, यानी क्या हो गया, कहानी ख़त्म। ये भी फेल्योर साबित हुआ। अब देखिए सबसे आखिरी डिसीजन इसने क्या लिया, ध्यान से हम लोग फिर समझते हैं दोस्तों। ये एक और मिशन पे निकला, विद्रोह हुआ तो एक और मिशन पे निकला। अभी चार इसके फेल्योर की हम लोगों ने बात कर ली, अब आखिरी की हम लोगों को बात करनी है। ये गया बंदा उत्तराखंड के तरफ से विद्रोह हुआ था और उसी मिशन को हम लोग जानते हैं किस नाम से दोस्तों, कराचिल मिशन के नाम से। किस नाम से? कराचिल मिशन। अब देखिए, यानी फेल्योर, पांचवा जो इसका डिसीजन जो फेल हुआ, failure of Karachil mission. Karachil mission का क्या हुआ, फेल्योर हुआ। अब क्यों फेल्योर हुआ, आप सबको पता है उत्तराखंड कैसी एक जगह है। यूके लिख रहा हूँ, इसको यूनाइटेड किंगडम ना समझ लीजिए, पता चले कोई ख्वाबों में खो गया कि लंदन जाना है, ऐसा नहीं कीजिएगा, ये उत्तराखंड है, ठीक। आप सबको ये भी पता होगा कि उत्तराखंड एक जगह हुआ करती थी जो कि उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर ही आती थी। तो यूके में आप सबको पता है ये ठंडा एरिया है, यानी यहाँ क्या है, ठंडी पड़ती है, यानी कोल्ड।
अब ये बंदे निकले कराची मिशन पे, ये सब जब निकले अपने सैनिकों को लेके, तो उस तैयारी के साथ नहीं निकला ये कि वहाँ ठंडी पड़ेगी। अब हम आपको बोल दें कि आपको शिमला जाना है और आपको ये जानकारी नहीं है कि शिमला में ठंडी पड़ रही है, हम्म, शिमला ठंडी जगह है, आपको भेज दिया जाए एक टी शर्ट और ये लोअर टी शर्ट पहन के आप निकल लिए, अकेले बैग वैग में भी लोअर और टी शर्ट डाल रखे हो और आपके जेब में पैसा भी नहीं है, आप वहाँ पहुँचोगे तो क्या होगे, कोल्ड ठंडी के कारण क्या होगे, मर ही जाना है। वही हाल यहाँ भी हुआ कुछ, वही हाल क्या हो गया यहाँ भी हो गया। यानी इसके जो सैनिक थे उत्तराखंड पहुँचे तो ज़रूर, लेकिन ठंड से ही मरने लगे। ठंड से ही क्या हो गए, मरने लगे। जब ठंड से मरने लगे तो फिर क्या होगा दोस्तों, कराची मिशन भी असफल रहा। यही सब कारण बनते हैं कि इतिहासकार इसको इंसेन सुल्तान ऑफ DELHI SULTANATE कहते हैं। यानी इसने पढ़ाई लिखाई तो बड़ी कर ली थी, लेकिन जो सोचने की क्षमता थी, कुछ इसकी किस्मत भी महान थी और कुछ ये भी महान था। आगे का डिसीजन सही ढंग से नहीं लेता था, बिना प्लानिंग के साथ चीज़ों को ऑब्जर्व करता रहा, चलता रहा और इसी के कारण ये असफल रहा। और अब आगे की कहानी सुनिए, होगा क्या। 1351 में, यानी वह समय आ गया है, वह समय काल आ गया है जब इसका अब अंत होना है, इसके साम्राज्य का अंत होना है। 1325 में गद्दी में बैठा, 1351 में गद्दी पर से हटेगा। अब क्या होगा ध्यान से देखिए। हुआ रहेगा रिवोल्ट। रिवोल्ट होगा ठाटा। ठाटा क्या है? ठाटा एक जगह पड़ती थी सिंध में, और पता है आप सबको अब कि सिंध किसको अब कहते हैं हम लोग, उस बात पे हम लोग फिर से चर्चा नहीं करते हैं। ठाटा सिंध, जो उस समय का सिंध हुआ करता था, वहीं पे एक जगह पड़ती थी ठाटा। उसी के तरफ से विद्रोह होगा, वहाँ के लोगों के द्वारा विद्रोह किया जाएगा और इसी विद्रोह को कंट्रोल करते हुए ही, कंट्रोल करते हुए ही इसकी क्या होगी, तबीयत गड़बड़ हो जाएगी, ये बीमार पड़ जाएगा, अपने आप को ये स्वस्थ नहीं रख पाएगा, बीमार पड़ेगा और उसी बीमारी के कारण ही इसकी क्या होगी, 1351 में मृत्यु होगी। ठीक, 1351 में क्या होगा, अपने बीमार होने की वजह से ही ये मर जाएगा। और मरने के बाद जो इसका मकबरा बनाया जाएगा, जो इसकी टॉम्ब बनाई जाएगी, जो इसकी कब्र है, वह कहाँ है दोस्तों, दिल्ली तुगलकाबाद में। दिल्ली तुगलकाबाद में। यानी अगर ये सवाल आता है कि टॉम्ब ऑफ जौना खान यानी टॉम्ब ऑफ muhammad bin tughlaq, तो आप बोलेंगे दिल्ली तुगलकाबाद में है। आपको पूरी कहानी इसके बारे में बता दी गई है, इंपॉर्टेंट शख्सियत है, इससे सवाल भी बहुत आते हैं। अब देखिए, अब ये मरेगा, ठीक, तो मरने से पहले इसके कोई उत्तराधिकारी नहीं थे, तो इसने क्या किया, अपने चचेरे भाई को, चचेरे भाई से यहाँ तात्पर्य है अपने चाचा के लड़के को इसने उत्तराधिकारी घोषित किया था और उसी शख्स का नाम है और जो कि बनेगा तुगलक वंश का अगला सुल्तान, उसी का नाम है दोस्त फिरोज शाह तुगलक। यानी हम उस घड़ी पे आ गए हैं जब अगला सुल्तान की हम लोगों को बात करनी है। फिरोज शाह तुगलक, इसके भी इम्पोर्टेंट शख्स है ये भी तुगलक वंश का, और मैंने आपको बता रखा है तुगलक वंश थोड़ा लंबे समय काल तक चलेगा। सबसे छोटा जो समय काल चला है वो आपका खिलजी वंश का चला है और सबसे लंबा जो समय काल चला DELHI SULTANATE में किस वंश का चलेगा, तुगलक वंश का ही चलेगा। इस बात की हम लोगों ने जानकारी ली है। अब हम लोग थोड़े मुद्दे की बात करते हैं दोस्तों। मैंने क्या किया था सैटरडे वाले दिन यानी परसों जो आपके साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन किया है, जिन लोगों ने नहीं देखा है उसे आप देख लें, ज़रूर देख लें उसे। और साथ में मैं इसके जो फाउंडर, तुगलक वंश के फाउंडर जो हैं, जो कि कौन है, ghiyasuddin tughlaq, उनका भी वीडियो लेक्चर आपको बता रखा है, बना रखा है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ghiyasuddin tughlaq से आते हैं उसकी भी हम लोगों ने बात की है। ghiyasuddin tughlaq को ही गाजी मलिक कहते हैं, ये सब बातें मैंने वहाँ डिस्क्राइब की है, उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और अभी आप जब वीडियो ये ख़त्म हो रहा है तो इसी वीडियो ख़त्म होने से पहले ही आपको कहीं ना कहीं अगल बगल ही क्या दिखेगा, ghiyasuddin tughlaq का भी लेक्चर दिख जाएगा और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का भी लेक्चर दिख जाएगा। और यहाँ पे गोल में डीसी बन के आ रहा होगा, उस डीसी पे आप जैसे ही छुएंगे सब्सक्राइब का एक ऑप्शन खुल के आ जाता है। उस सब्सक्राइब, अगर आप चैनल पे नए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको दबा के सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसको प्रेस करके सब्सक्राइब कीजिए। जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे एक बेल आइकन आपके सामने खुल के आ जाएगा दोस्तों। जैसे ही बेल आइकन खुल के आ जाए, ऑल पे आप जाके उस पर क्लिक कर दीजिए, ऑल सेलेक्ट कर लीजिए उसमें से। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद जो भी रेगुलर बेस पे आपको वीडियो डाली जा रही है और रेगुलर ही वीडियो डाली जाती हैं, ठीक। कल मैं थोड़ा अस्वस्थ था, इस कारण से संडे को मैं कुछ डाल नहीं पाया, कुछ मेरी तबीयत गड़बड़ थी तो उसके कारण ही डाला नहीं गया, वरना रेगुलर बेस पे आपके साथ वीडियो शेयर की जा रही हैं और एकदम क्रोनोलॉजिकल मैनर में चल रहा है। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों तो आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चैनल के बारे में शेयर करें जानकारी, और उनसे बोलें कि सब्सक्राइब करें और साथ में मिलके पढ़ें, ठीक। और ये जो हिस्ट्री मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ ये सब इंपॉर्टेंट है वन डे एग्जाम के लिए जितने भी हैं, यानी प्रीलिम्स, अगर पीसीएस का प्रीलिम्स भी ले लेंगे तो ये इंपॉर्टेंट आपको पढ़ाया जा रहा है और इससे ज़्यादा सवाल नहीं बनेंगे दोस्तों। इस बात को आप कॉन्फिडेंस के साथ रहिए, साथ जुड़ के पढ़िए, बड़ा मज़ा आने वाला है। और अभी एक से एक इंटरेस्टिंग चीज़ें आपके सामने आने वाली हैं। और इसी के साथ मैं वीडियो को विराम देता हूं। धन्यवाद।